सब्सक्राइब करें मेरे इस यूट्यूब चैनल को और दबाएं बेल आइकन, जिससे आप पाएंगे और महत्वपूर्ण एवं रोचक जानकारियाँ और मेरे सारे नए वीडियोस।
नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी का भला करो और आपकी सारी इच्छाएं एवं मनोकामनाएं पूरी हों। दोस्तों, आज इस हाथ का विश्लेषण कर आप सभी के सामने प्रस्तुत करूंगा, जिसमें यहाँ पे फिंगर के यहाँ एनालिसिस के बाद इस पूरे पाम का एनालाइज करते हुए इनके आने वाले फ्यूचर प्रोस्पेक्ट और खासकर मैरिड लाइफ से रिलेटेड महत्वपूर्ण प्रश्न है उनका जवाब दूंगा। तो सर्वप्रथम आते हैं फिंगर के ऊपर। तो फिंगर में देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर गैप ऑटोमेटिकली मेंटेन हो रहा है, जो एक प्रकार के इंडिपेंडेंट अप्रोच नेचर को इंडिकेट करता है। ऐसा व्यक्ति बहुत ज़्यादा स्वतंत्रता पूर्वक रहना और अपने जीवन को यापन करना पसंद करते हैं। यही रीज़न है कि किसी की दखल अंदाजी इनको बिल्कुल भी पसंद नहीं, खासकर इनके डिसीजंस में, और खर्चीलापन भी इस कारण से बहुत इनका रहने वाला है। और लिटिल फिंगर की लेंथ थोड़ी शॉर्ट है, थर्ड फिंगर के फर्स्ट फोर से थोड़ा नीचे है, तो एक एक प्रकार का जल्दीपन, हड़बड़ी और साथ ही साथ थोड़ा सा जो है कम्युनिकेशन स्किल भी वीक पाया जाता है, यानी कि कहीं ना कहीं मन के अंदर बात को दबाना, अपनी बात प्रॉपरली ना रख पाना, इस प्रकार का इंडिकेशन ये क्रिएट करता है। फिंगर के ऊपर यहाँ पर सीधी खड़ी रेखा है, जो एक प्रकार की गुड फ्रेंडली नेचर को, मिलनसार स्वभाव को बताती है। और आते हैं पाम के साइज के विषय में, तो प्योर ये पाम रेक्टेंगुलर इंडिकेट हो रहा है, तो कार्य के प्रति बोलने की क्षमता इनकी ज़्यादा रहेगी यहाँ पे। अब एक एक पर्वत कर सभी पर्वत रेखाओं के बारे में आपको अवगत कराता हूँ। तो यहाँ पर जब भी मेरिड लाइफ से रिलेटेड कोई भी बात हो तो मंगल, गुरु खासकर और शुक्र, इसके विषय में महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त करनी चाहिए। तो जो इन, इनका गुरु माउंट है वो कुल मिलाकर के अच्छा उभरा हुआ है यहाँ पर, नॉर्मल स्पेस भी ले रहा है। जब इस प्रकार से गुरु माउंट हो तो जो सांसारिक सुख होता है, यानी जो दाम्पत्य सुख, पारिवारिक सुख होता है, बहुत अच्छा मिलता है। और वहीं जब यहाँ पर आड़ी रेखा भी हो तो व्यक्ति स्पिरिचुअल यानी धार्मिक भी होता है और उसका जीवन साथी इससे बहुत ज़्यादा लगाव भी होता है। तो ये जो है बहुत शुभ चिन्ह है, शुभ विवाह का, जो विवाह जीवन है बहुत शुभ यहाँ पर यापन होने वाला है। जीवन साथी भी आपको जो है समझने वाला अच्छा यहाँ पर मिलने वाला है। और साथ ही साथ आपके अंदर एक प्रकार का धार्मिकता के साथ साथ दया वालापन भी बहुत रहेगा, यानी दयावान रहेंगे आप। तो गुरु आपके यहाँ पर अच्छा है तो सुख सुविधा के साथ साथ पारिवारिक जीवन से रिलेटेड सुख भी आपको अच्छा खासा जीवन में मिलने वाला है। शनि के क्षेत्र पर चर्चा करें तो भाग्य रेखा सर्वप्रथम यहाँ देख पाएंगे कि लाइफ लाइन से आपकी निकली हुई है, थोड़ी फिर यहाँ पर आगे चल करके कमज़ोर हुई है और फिर उसके बाद इस प्रकार से चल रही है आगे की ओर। तो ये है कि इच्छा मनोकामना आपकी तकरीबन सारी पूरी होगी। जीवन में हर प्रकार का सुख, हर प्रकार के अचीवमेंट्स आपको मिलेंगे, लेकिन आपको मेहनत जो है शुरुआती तौर पर ज़्यादा करनी पड़ेगी, क्योंकि भाग्य रेखा का प्रारंभ जीवन रेखा से है, तो व्यक्ति अपने मेहनत खुद की काबिलियत के बलबूते पर आगे बढ़ता है और एक भाग्य रेखा ऑटोमेटिकली चल रही है। तो फैमिली सपोर्ट, फैमिली बैकग्राउंड आपका अच्छा यहाँ पर शो हो रहा है और एक रेखा और यहाँ पर चंद्र के क्षेत्र से भी आ रही है। तो ये मून लक है आपके हाथ में, यानी शादी के बाद आपका जीवन में बहुत उन्नति रहने वाला है और जन्म स्थान से दूर आपको यहाँ पर प्रोग्रेस मिलने वाला रहेगा। फिर यहाँ पर आते हैं सूर्य के क्षेत्र पर, तो सूर्य पर्वत यहाँ पर आपका वीक है। जब सूर्य पर्वत खराब हो या वीक हो तो आत्मविश्वास बहुत कम होता है। नेत्र से रिलेटेड किसी प्रकार की तकलीफ, पिता से भी रिलेशन में एक प्रकार का मतभेद, अनबन या वैचारिक मतभेद मतभेद ही देखने को यहाँ पर मिलता है। अब यहाँ पर आपके माइंड लाइन से एक रेखा निकल के यहाँ पर सूर्य को क्रॉस करते हुए बुध की ओर जा रही है, जो एक प्रकार के बिजनेस लक को क्रिएट करती है कि बिजनेस में कहीं ना कहीं आपको प्रोग्रेस मिलेगा। लेकिन इसमें दिक्कत ये है कि यहाँ पर एक बहुत छोटा सा क्रॉस बना हुआ है, फिर ये रेखा जो यहाँ जा रही है उसको भी ये रेखा ने काटा है, तो इसका भी परिणाम यही रहेगा कि नेम फेम आपको लाइफ में अच्छा रहेगा, लेकिन कहीं ना कहीं उस प्रकार का पोजीशन या उस प्रकार का हक आपको जीवन में नहीं मिल पाएगा। थोड़ा उसके लिए संघर्ष आपको ज़्यादा करना पड़ सकता है। मरकरी यानी बुध के विषय में चर्चा करें तो बुध पर्वत भी थोड़ा सा दबा हुआ है, तो अपनी बात को कहीं ना कहीं आप नहीं रख पाते हैं प्रॉपरली दूसरों के सामने। और यहाँ पर सीधी खड़ी रेखा एक प्रकार का अट्रैक्टिव पर्सनैलिटी क्रिएट करता है। यही रीज़न है कि अपने बातों से किसी को प्रभावित कर लेना, किसी का दिल जीत लेना या किसी को समझाने की काबिलियत आपके अंदर अच्छी है, तो ये बिजनेस लक क्रिएट करता है। और हृदय रेखा के अंत में जब इस प्रकार की आकृति बने तो ये फ्लर्टी रोमांटिक नेचर को बताता है, साथ ही गुड सेंस ऑफ ह्यूमर को भी। हृदय रेखा की चर्चा करें तो हृदय रेखा कुछ इस प्रकार से निकलते हुए आपके शनि पर आकर के ख़त्म हुई है, तो कहीं ना कहीं मनी को लेकर के लाइफ में खुद को लेकर के थोड़ा ज़्यादा आप चिंतित रहेंगे। लेकिन एक सब सहयोगी रेखा गुरु से यहाँ पर कनेक्टेड हो रही है, तो एक प्रकार का आपके अंदर केयरिंग नेचर भी यहाँ पर डेवलप होगा, यानी समझने की काबिलियत, बहुत ज़्यादा इमोशनल नेचर, बहुत जल्दी किसी पर भरोसा कर लेना, इस प्रकार का नेचर यहाँ पर आपका साथ ही साथ क्रिएट होने वाला रहेगा। माइंड लाइन पर आपके आते हैं तो माइंड लाइन आपका बिल्कुल इंडिपेंडेंट चल रहा है लाइफ लाइन से, और यहाँ पर आकर के बायफोर्क भी हुआ है। इसका बायफोर्क होना इस प्रकार से शुभ होता है क्योंकि व्यक्ति अपने मस्तिष्क का सदुपयोग अच्छे से कर पाता है, और जब ये इंडिपेंडेंटली होकर के चले तो इसका मीनिंग यही है कि जिद्दीपन आपके अंदर रहेगा और अपने ज़िद के आगे किसी की नहीं सुनेंगे, यानी मन की थोड़ी सी ज़्यादा करने वाले रहेंगे। जो भी ख्याल मन में या दिमाग में आया फटाफट उसको कर लेना है बिना सोचे समझे, इस प्रकार का नेचर आपका रहेगा। माइंड लाइन भी लॉन्ग है तो कहीं ना कहीं लॉन्ग स्टडीज़ है, और अगर स्टडीज़ आप लॉन्ग ना भी करें तो भी लाइफ में अच्छा आप नॉलेज गेन कर लेने वाले रहेंगे।
अब यहाँ पर मंगल और शुक्र बचे थे, तो आपका मंगल पर्वत थोड़ा सा यहाँ पर दबा हुआ है, जो इतना कुछ खराब नहीं होता है। और यहाँ पर एक सबसे बेस्ट लाइन यही है कि इसके लाइफ लाइन के सहयोग में चलने वाली कुछ इस प्रकार की रेखा ये बेहद शुभ होती है, क्योंकि ये लाइफ में किसी न किसी के द्वारा मिलने वाले सहयोग को बताती है। तो जीवन में जब भी आप किसी दिक्कत, मुसीबत या परेशानी में रहेंगे, आपको कहीं ना कहीं से किसी का भी किसी भी प्रकार से सहयोग जीवन में अच्छा मिलेगा। खासकर ये जीवन साथी के सहयोग को यहाँ पर बता रहा है, तो वो भी बहुत अच्छा मिलेगा। यानी जो जीवन साथी रहेगा आपका, बहुत अच्छा आपका उससे बैठने वाला है। दोनों की एक दूसरे की केयर भी खूब करेंगे, समझने की काबिलियत भी रहेगी और सर्वप्रथम सपोर्ट वो आपको खूब करेंगे, आप भी उनका खूब करेंगे, क्योंकि दोनों की एक प्रकार से केयरिंग पर्सनैलिटी है। तो ये सारी चीज़ें सुखमय जीवन यापन के योगों को बताता है। यहाँ पर अगर कुछ मुझे खराबी देखने को मिल रहा है तो वो है शुक्र, क्योंकि शुक्र पर जब इस प्रकार की आड़ी और गाढ़ी इतनी ज़्यादा रेखा हो तो ये एक प्रकार से चिंतात्मक गतिविधि को बढ़ा देता है, यानी परिवार से रिलेटेड चिंता व्यक्ति को ज़्यादा रहती है। तो मनी से रिलेटेड, किसी के हेल्थ से रिलेटेड आपको थोड़ी ज़्यादा चिंता रह सकती है और ये रेखा आकर के अगर आगे लाइफ लाइन से भी जुड़ गई तो थोड़ा तकलीफ हो जाता है। दाम्पत्य जीवन से रिलेटेड कि, किसी की तबीयत खराब हो रही है या किसी प्रकार से चिंता आपके ऊपर आ रही है, उसके योगों को बता रहा है। और वैसे भी यहाँ पर आड़ी रेखा ज़्यादा होना शुभ नहीं होता, क्योंकि ऐसा व्यक्ति बहुत ज़्यादा अननेसेसरी वरीज करता है, यानी अनावश्यक चिंता अपने जीवन में लेते हैं। तो इतना कुछ सोचने विचारने की ज़रूरत है नहीं, जितना ज़्यादा आप सोच लेते हैं। तो अगर इस चीज़ को अगर आपने काबू कर लिया तो शुक्र भी अपने जो है शुभ परिणाम देगा और शुक्र के शुभ परिणाम के कारण सुख सुविधा और खासकर लग्जरीज, इन सब का जो है बहुत अच्छा सदुपयोग हो पाता है। लेकिन यही अगर नेगेटिव हो तो ये सब होते हुए भी इसकी कमी बहुत महसूस होती है। तो इसके थोड़े से रेमेडीज़ आपको करने चाहिए। और यहीं से निकलने वाली कुछ आड़ी रेखा है जो थोड़ी तकलीफ को बताती है, लेकिन डरने वाली कोई बात है ही नहीं, क्योंकि सहयोगी रेखा है। तो जैसे ये कष्ट आए हैं वैसे के वैसे चले भी जाएंगे, इनका असर ज़्यादा समय तक नहीं रहेगा। फिर आपके जीवन रेखा के विषय में चर्चा करें तो जीवन रेखा से नीचे की ओर रेखा यहाँ पर अच्छी आ रही है। तो विदेश यात्रा, विदेशी भूमि भ्रमण के योग आपके हाथ में अच्छे हैं। और केतु के क्षेत्र पर भी चर्चा करें तो यहाँ पर भी फिश का सिंबल बनना अपने आप में बहुत शुभ होता है, क्योंकि ये यात्राओं के सुख को, अचानक से मिलने वाली संपत्ति, अचानक से मिलने वाले धन को बताता है। तो आपका इंटेंशन जो है सर्वप्रथम यहाँ पर अच्छा होना चाहिए, यानी अच्छे विचार आपके होने चाहिए। कोई भी काम कर रहे हैं बहुत अच्छा सोच समझ के करिए, और धार्मिकता आप जितना अपने अंदर लाएंगे उतना ही केतु अच्छा आपका होता चला जाएगा। और जब केतु अच्छा होगा तो यात्राओं के सुख के साथ साथ जीवन में हर प्रकार के सुख ही आपको बैठे बैठे दे देगा। तो बिल्कुल धार्मिकता अपने अंदर अपनाए रखिए। और यहाँ से निकलने वाली जो इस प्रकार के आगे की ओर रेखा जा रही है, एक तो ये हेल्थ में भी इम्प्रूव करता है, हेल्थ में सुधार आपके आएगा। और व्यापार अगर आप चाहें तो व्यापार भी बे, बेशक आप यहाँ पर कर सकते हैं, क्योंकि व्यापारिक रेखा इसे कहते हैं। चंद्र के क्षेत्र पर यहाँ पर आड़ी रेखा होना विदेशी यात्रा, विदेशी भूमि भ्रमण, कुछ समय वहाँ पे व्यतीत होने के योगों को बताता है। परंतु यहाँ पर जो आड़ी रेखा ये थोड़ा सही नहीं होता है। ये थोड़े से एक प्रकार के मोह माया के और खिंचाव को बताता है। तो कहीं ना कहीं मोह माया, भोग विलास, इन सब के ऊपर व्यक्ति का ध्यान थोड़ा ज़्यादा जाता है, ज़्यादा सोचने विचारने लगता है। और ये एक प्रकार का वैचारिक मतभेद को भी बताता है, यानी जो मन है वो शांत और एकदम कांस्टेंट नहीं रह पाता, बहुत उसमें उथल पुथल मची रहती है। तो इसके लिए भी थोड़े से उपाय करना ज़रूरी है, क्योंकि इसी के कारण आपका जो है डायरेक्ट यहाँ पर शुक्र जो है अफेक्ट हो रहा है, और शुक्र भी यहाँ पर नेगेटिव इसी कारण से हो रहा है। तो ये थी कुछ महत्वपूर्ण बातें आपके हाथ से रिलेटेड। आशा करता हूँ सभी प्रश्नों का उत्तर मिल गया हो। कोई और अगर रह गया हो तो ज़रूर पूछे। तब तक आपका बहुत बहुत।